नमस्कार मित्रों, जय सियाराम। मित्रों, आप सभी का मेरे YouTube चैनल विराट ज्योतिष चिंतन में हार्दिक स्वागत है। मित्रों, कल मैंने बात शुरू की थी देवगुरु के राशि परिवर्तन की और मैंने बताया था कि 6 अप्रैल से गुरु मकर राशि को छोड़कर कुंभ राशि में प्रवेश कर चुके हैं, जहां वे 15 सितंबर तक रहेंगे और उसके बाद वक्री स्थिति में 20 या 21 जून के आसपास वक्री होकर मकर में जाएंगे और पुनः 20 नवंबर को कुंभ राशि में चले जाएंगे। देवगुरु को सर्वाधिक शुभ फलदायी ग्रह माना गया है। धन, ज्ञान और भाग्य के कारक हैं। विवाह और सुखी दाम्पत्य जीवन के भी कारक हैं। मित्रों, ये राशि परिवर्तन कुछ राशियों के लिए सकारात्मक तो कुछ के लिए नकारात्मक रहेगा। और गुरु अतिचारी अवस्था में है, इसलिए बहुत क्विक परिणाम देश दुनिया में देखने को मिल सकते हैं और कुछ राशियों को भी ये बड़े क्विक परिणाम देंगे। एक महत्वपूर्ण बात यह भी है कि अब ज़्यादातर गुरु को अगले लगभग डेढ़ वर्षों तक कुंभ राशि में ही रहना है, इसलिए कुंभ राशि का ये गोचर बहुत खास रहेगा। आ, कल मैंने चार राशियों के फल बता दिए थे और आज के इस वीडियो में आगे की राशियों की बात करेंगे। तो शुरुआत करते हैं सिंह राशि से। देखिए, सिंह राशि वालों के लिए गुरु अब सप्तम भाव से गोचर करेंगे। प्रेम संबंध मजबूत होंगे। जो लोग अभी अविवाहित हैं तो वे विवाह बंधन में बंध सकते हैं और जो विवाहित हैं उनका दाम्पत्य जीवन बेहतर होगा। इसके अलावा गुरु का ये गोचर आपके करियर, आपके कार्य क्षेत्र के लिए बहुत अच्छा रहेगा। कोई बड़ा लाभ या प्रतिष्ठा मिल सकती है, आय बढ़ेगी, आय के अन्य स्रोत भी बढ़ेंगे। अब आपका स्वास्थ्य भी बेहतर रहेगा, आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा, पेंडिंग में पड़े कार्य पूरे होंगे, अचानक या अनापेक्षित धन लाभ के भी योग हैं। नौकरी, व्यापार आदि में स्थिति अच्छी रहेगी। जीवन साथी के स्वास्थ्य का ख्याल रखें। इस गोचर में आप थोड़े सात्विक रहें, वाद विवाद से बचकर चलें तो लाभ अधिक होगा। गुरुवार को पीपल पर जल अर्पित कर दिया करें, घी का एक दीपक जला दिया करें और सूर्य देव को भी अर्घ प्रदान करते रहें।
बात कन्या राशि की। कन्या राशि वालों को मिले जुले प्रभाव देखने को मिलेंगे, लेकिन अपने स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रखने की ज़रूरत होगी। वैवाहिक जीवन में बहुत संयत होकर चलें, क्योंकि स्वास्थ्य खराब हो सकता है और जीवन साथी के साथ तनावपूर्ण संबंधों की वजह से दिक्कतें खड़ी हो सकती हैं। वाद विवाद से भी बचे रहें, खासकर प्रॉपर्टी से जुड़े मामलों में धैर्य रखने की ज़रूरत होगी। इस गोचर में आर्थिक लाभ होगा, साथ साथ ये गोचर आपके कार्य क्षेत्र के लिए भी अच्छा रहेगा। शिक्षा से जुड़े लोगों के लिए, विद्यार्थियों के लिए वक्त अनुकूल है। प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी में जुटे लोगों को सफलता मिल सकती है। जल्दबाजी जल्दबाजी से बचें, धैर्य रखें, खान पान का ध्यान रखें। संघर्ष की स्थिति तो रहेगी, इसलिए बहुत ज़्यादा तनाव लेने की आवश्यकता नहीं है। विदेश जाने के योग भी बनते हैं, इसलिए जो लोग प्लान कर रहे थे तो उनकी इच्छा पूर्ण होगी। उपाय के तौर पर आप गुरुवार को गाय को चने की दाल खिलाएँ और केले का दान करें। तुला राशि। तुला राशि वालों के लिए गुरु का ये गोचर सामान्य रूप से मिश्रित फलदायी ही रहेगा। शिक्षा आदि की दृष्टि से तो बहुत अच्छा समय है, आमदनी बढ़ेगी और समाज में मान सम्मान, प्रतिष्ठा और जान पहचान बढ़ेगी। दाम्पत्य जीवन भी सामान्य रूप से ठीक ठाक ही रहेगा, लेकिन ये गोचर आपके कार्य क्षेत्र में थोड़ी समस्याएँ उत्पन्न करेगा। कार्य क्षेत्र में थोड़ी सावधानी से कार्य करने की ज़रूरत होगी, वाद विवाद से दूर रहें। इस गोचर में आपको अपनी सेहत का बहुत ध्यान रखना है। संतान की दृष्टि से बहुत अनुकूल समय रहेगा, भाग्य का भी कुछ सहयोग रहेगा आपको। कोई नया कार्य शुरू कर सकते हैं। आर्थिक लेन देन में भी बहुत सावधानी, सतर्कता रखने की ज़रूरत होगी। माता जी की भी सेहत का ध्यान रखें। उपाय के तौर पर आप गाय को प्रतिदिन थोड़ी हल्दी लगाकर गुड़ व चने की दाल रखकर लोई खिलाना शुरू करें और कुत्ते को भोजन कराते रहें। और अब बात वृश्चिक राशि की। गुरु का ये गोचर मिले जुले प्रभाव देगा। कार्य क्षेत्र के लिए समय शानदार है। प्रॉपर्टी, वाहन आदि खरीदने के भी योग हैं। संतान पक्ष पर थोड़ा ध्यान देने की ज़रूरत होगी। हाँ, जो लोग कहीं बाहर अपने बच्चों का एडमिशन दिलवाना चाहते थे तो उनकी ये इच्छा पूर्ण होगी और ये सही वक्त है। ये गोचर धर्म, अध्यात्म, दर्शन, प्राच्य विद्याओं में आपकी रुचि बढ़ाएगा। धार्मिक गतिविधियों में भी थोड़ा सा वक्त देंगे। अचानक धन प्राप्ति के अवसर प्राप्त होंगे। घर परिवार में जिम्मेदारियाँ बढ़ेंगी, खर्चे बढ़ेंगे। जॉब में वेतन वृद्धि या पदोन्नति की प्राप्ति होगी। किसी धार्मिक स्थल की सपरिवार यात्रा कर सकते हैं।
एक बात जो आपको बहुत ध्यान रखने की होगी कि कोई भी निर्णय ले तो सोच विचार कर लें, सलाह लेकर लें, जल्दबाजी में कोई निर्णय न लें। दाम्पत्य जीवन में भी थोड़ी मधुरता रखें, वाणी व्यवहार पर संयम रखें। साधु संतों को, ब्राह्मणों को भोजन कराएँ, दक्षिणा दें और नशीली वस्तुओं के सेवन से बचे रहें। मित्रों, यहीं वाणी को विराम दूँगा। अगले वीडियो में हम शेष बची राशियों के फल आपको बताएँगे। तब तक आप सभी को जय जय सिया राम, नमस्कार।